News eighteen के सोशल मीडिया पर आपका स्वागत है। तो क्या मध्य प्रदेश में मदरसों पर एक्शन की शुरुआत हो गई है? हालांकि एक सवाल ये भी है कि ये कार्रवाई क्या सतत जारी रहेगी? अंदाजा इसी बात से लगा लीजिए कि सिर्फ एक जिले यानी श्योपुर के हाल क्या है, श्योपुर में हुआ क्या है। श्योपुर में चल रहे हैं करीब अस्सी मदरसे, इनमें से छप्पन ऐसे जो संचालित ही नहीं हो रहे थे, यानी कागज में चल रहे थे। इन्हीं छप्पन मदरसों की मान्यता को मदरसा बोर्ड ने आ, इन्हें खत्म कर दिया है। चौवन मदरसे ऐसे थे जिन्हें बाकायदा सरकारी अनुदान प्राप्त हो रहा था। पहले आपको दीपक की ये जानकारी जरूर सुननी चाहिए।
मदरसा बोर्ड ने इन जो मदरसों की मान्यता तो समाप्त कर दी है, लेकिन जो लंबे समय से अनुदान लिया है, जो राशि शासन से इन्होंने ली है, वो वसूली जानी चाहिए। लेकिन अभी तक इस तरह का कोई एक्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिला है, न ही जिला शिक्षा अधिकारी इस तरह की कोई बात कह रहे हैं। उनके द्वारा साफ तौर पर कहा गया है कि इन मदरसों की जो मान्यता है वो रद्द कर दी गई है, लेकिन इस मामले में जो जितना भी पैसा मदरसों के द्वारा वसूला गया है बिना मौके पर संचालित कराए, वो अभी तक उस पर मामले में कोई एक्शन नहीं हुआ है। ये एक बड़ा मामला है, इस पर एक्शन होना चाहिए और इसे और सभी लोग देख रहे हैं, क्योंकि फर्जी तरीके से बच्चों के नाम पर ये मदरसे संचालित थे और कई मदरसों में तो ऐसे लोगों के नाम भी थे जो डॉक्टर, इंजीनियर हैं और विदेशों में पढ़ाई भी कर रहे हैं। इस तरह के भी खुलासे यहाँ पर हुए हैं और बहुत पहले इस तरह की कार्रवाई हो जानी चाहिए थी, लेकिन राज्य शासन के निर्देश के बाद अब ये एक्शन हुआ है।
इधर इस मामले के खुलासे के बाद स्कूल शिक्षा मंत्री उदय प्रताप सिंह ने फिर से दोहराया कि सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि वो मैदानी इलाकों में जाएं, शिक्षण संस्थाओं का सतत निरीक्षण करें और ये सुनिश्चित करें कि विद्यार्थियों को राज्य सरकार की विभागीय योजनाओं का लाभ मिले और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले। इस पूरे घटनाक्रम के पहलू और भी हैं। ये भी समझिए कि मदरसा शब्द आते ही मामला गर्म हो जाता है। इस शब्द से निकली आंच में सबकी अपनी अपनी सियासी रोटी सिकती है। इसी श्योपुर से एक खबर और भी सुर्खियां बनी थी। कई हिंदू बच्चे मदरसों में पढ़ने जाते हैं क्योंकि उनके आसपास किसी सरकारी स्कूल का विकल्प ही मौजूद नहीं है। थोड़ा और पीछे चलिए, जुलाई के पहले हफ्ते में भी मदरसा सुर्खियों में रहा। खंडवा से इंडियन मुजाहिदीन के कथित आतंकी को पकड़े जाने के बाद बीजेपी के विधायक usha thakur ने कहा था कि मदरसों को बंद कर देना चाहिए क्योंकि मदरसे आतंकी कनेक्शन का केंद्र रहते हैं। बीजेपी विधायक अभिलाष पांडे विधानसभा में बाकायदा अशासकीय संकल्प लेकर चले आए। उन्होंने मांग की कि संविधान का अनुच्छेद तीस, जो अल्पसंख्यकों को धार्मिक या भाषाई आधार पर शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना और प्रबंधन का अधिकार प्रदान करता है, उसे समाप्त किया जाना चाहिए। थोड़ा और पीछे, मंत्री रहते हुए usha thakur ने मदरसों पर जमकर हमला बोला था। दिसंबर दो हज़ार बाईस में उन्होंने मदरसों के सर्वे को लेकर कहा कहा था कि मदरसों में अवैध गतिविधियों पर नजर रखी जा रही है। तब कांग्रेस की तरफ से आरिफ मसूद ने कहा कि सरकार एक वर्ग को टारगेट कर रही है। थोड़ा और पीछे, इसी जून के मध्य में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो बताते हैं कि मध्य प्रदेश में एक हज़ार सात सौ पचपन पंजीकृत मदरसे हैं, नौ हज़ार से ज्यादा हिंदू बच्चे इनमें पढ़ रहे हैं। इन संस्थानों में I T आर टी ई जो होता है, राइट टू एजुकेशन, उस अधिनियम के तहत अनिवार्य बुनियादी ढांचे का अभाव है। और भी बातें उन्होंने गिनाई हैं कि जो मुस्लिम बच्चे हैं उन्हें भी सामान्य स्कूलों में भेजा जाना चाहिए। वो ये भी गिनाते हैं कि सुरक्षा की कमी है, शिक्षित जो टीचर हैं, जो स्टाफ है वो वेल क्वालिफाइड नहीं है। कुल जमा कहने का मतलब ये कि madrasa शब्द आते ही सबके अपने अपने बयानबाज, सबकी अपनी अपनी बयानबाजी शुरू हो जाती है। वो इस वजह से भी शुरू हो जाती है कि मैंने जैसे कहा, madrasa शब्द ही ऐसा है कि इसकी आंच पर सियासत की रोटियां पकती हैं, चाहे वो इस तरफ से हों चाहे वो उस तरफ से हों। सवाल ये कि जहां बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है नहीं, वहां अगर बच्चे मदरसे में पढ़ रहे हैं तो वहां जो मूलभूत सुविधा है शिक्षा की वो है क्यों नहीं। इस तरह के तमाम सवाल जब भी मदरसे का जिक्र आता है, इस तरह के सवाल और भी खड़े होते हैं। कार्रवाई निश्चित तौर पर होनी चाहिए, गलत पर कार्रवाई बिल्कुल होनी चाहिए, पर सवाल ये भी है कि उस कार्रवाई के चक्कर में कहीं कोई राजनीतिक साजिश ना हो और कोई इस तरह से राजनीतिक साजिश करने के षड्यंत्र को ना बुन सके।